नमस्कार, मैं हूं कविता। डॉलर के मुकाबले रुपए में लगातार हो रही गिरावट ने मोदी सरकार के माथे पर पसीना ला दिया है। तमाम कोशिशों के बावजूद पिछले कुछ दिनों से रुपए की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गिरती जा रही है। मंगलवार को भी रुपए में ऐतिहासिक गिरावट दर्ज की गई और रुपया एक dollar के मुकाबले 72 रुपये 62 पैसे तक पहुंच गया। रुपए को संभालने के लिए केंद्र सरकार और rbi ने अब तक जो भी कोशिशें की उससे सरकार को कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन अब मोदी सरकार रुपए को संभालने के लिए अपने फॉर्मूले में बदलाव करने का मन बना चुकी है। खबरों की माने तो मोदी सरकार रुपए को संभालने के लिए अब पुरानी upa सरकार की नीतियों पर अमल करने की तैयारी कर रही है, जिसके तहत rbi अप्रवासी भारतीयों की मदद ले सकती है। आपको याद होगा कि upa 2 के कार्यकाल के दौरान साल 2013 में भी रुपए में बेहद गिरावट देखी गई थी, जिसके बाद मनमोहन सरकार ने रुपए को संभालने के लिए अप्रवासी भारतीयों की मदद ली थी, जिससे केंद्र सरकार को राहत मिली थी। और मोदी सरकार भी अब nri bond और डिपॉजिट स्कीम लाने की तैयारी कर रही है। इन nri bonds के जरिए दूसरे देशों में रह रहे भारतीयों से विदेशी मुद्रा जुटाई जाती है और इन डिपॉजिट्स पर उन्हें घरेलू स्तर से ज्यादा ब्याज दिया जाता है और इस रकम के डिपॉजिट का लॉक पीरियड भी होता है, जैसे 3 साल या 5 साल। इस लॉक पीरियड से पहले एनआरआई अपना पैसा भी नहीं निकाल सकते, तो आपका पैसा सेफ रहे इसके लिए rbi खुद गारंटी देती है। आपको ये भी बता दें कि इससे पहले मोदी सरकार ने रुपए को संभालने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बाजार में dollar बेचने की कवायद शुरू की थी, लेकिन इससे देश में विदेशी मुद्रा भंडार तेजी से कम हो गया। rbi के आंकड़ों के मुताबिक जहां अप्रैल मध्य तक भारत का 427 बिलियन dollar का विदेशी मुद्रा भंडार था, वहीं अब ये 400 बिलियन dollar रह गया है। यही वजह है कि अब मोदी सरकार की उम्मीदें विदेशों में रह रहे भारतीयों पर जाकर टिक गई है। सरकार को उम्मीद है कि इस फॉर्मूले के जरिए वो अपने चालू खाता घाटे को कम कर सकेगी। upa सरकार के कार्यकाल में भी बैंकों ने इस फॉर्मूले के जरिए एनआरआई के सहारे ही 34 बिलियन dollar के मूल्य का करेंसी स्वैप की थी, जिससे रुपए की गिरावट को रोकने में सरकार सफलता हासिल कर पाई थी। आपको बता दें कि अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड वॉर की वजह से दुनिया भर के देशों का dollar पर भरोसा बढ़ा है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में dollar की मांग बढ़ी है। दुनिया भर के उभरते बाजारों को नुकसान उठाना पड़ रहा है। रुपए के गिरने का सीधा सीधा असर आम आदमी की जेब पर पड़ता है। बाजारों में महंगाई बढ़ने लगती है। सरकार को जल्द ही इस पर काबू पाना होगा, नहीं तो आने वाले वक्त में इसका असर भारतीय अर्थव्यवस्था पर और बुरा हो सकता है। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।